हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study Rule में। friends, आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे प्रतिशत को भिन्न और दशमलव में कैसे बदला जाता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल Question होता है, लेकिन बहुत से ऐसे लड़के रहते हैं जिसको आप इसको समझ में नहीं आता है। तो ये आज हम लोग सीखेंगे अच्छी तरीके से। यदि आप लोग इस सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और आप मेरे Channel पर नए हैं तो प्लीज Channel को Subscribe कर लीजिए, आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहेगी। ठीक है, तो देखिए स्टार्ट करते हैं हम लोग वीडियो। देख लीजिए, मान लीजिए प्रतिशत आपका दे दिया है, ये आपका दे दिया चालीस प्रतिशत। ठीक है, आपको क्या करना है, इसको आपको बदलना है भिन्न में भी और प्रतिशत में भी, दोनों में बदलना है। तो आप क्या करेंगे, देखिए एक तरफ हम लोग ले ले, ले रहे हैं भिन्न और एक तरफ ले ले रहे हैं आपका दशमलव। ठीक है, ले ले रहे हैं। तो देख लीजिए, मान लीजिए इधर हम लोग ले ले, ले रहे हैं भिन्न और एक तरफ लिख ले रहे हैं दशमलव। तो आप देखिए अब कैसे बदला जाएगा। यहाँ भी आप लिख लीजिए चालीस प्रतिशत और यहाँ भी लिख लीजिए आप चालीस प्रतिशत। ठीक, भिन्न में बदलना है तो देखिए चालीस प्रतिशत तो लिखे, चालीस तो लिखेंगे ही। प्रतिशत का मतलब क्या होता है आप तो ये तो जानते ही होंगे कि एक बटा सौ होता है। ठीक है, प्रतिशत का मतलब तो सभी लोग जानते होंगे, जो लोग नहीं जानते हैं तो आप लोग नोट कर सकते हैं कि प्रतिशत का मतलब ही होता है आपका एक बटे सौ। कहीं भी रहे प्रतिशत, इसका मतलब कितना होता है एक बटे सौ। ठीक है, तो अब देखिए क्या करेंगे हम लोग, भिन्न में बदलना है तो भिन्न में बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, संख्या को कटाएंगे। ठीक है, संख्या को कटाएंगे तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। ठीक है, ये ऊपर से नीचे ही कटता है हमेशा, ये भी चीज ध्यान देना है। बहुत से लड़के होते हैं क्या होता है कि ऊपर का ऊपर ही कटा देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, तो जीरो जीरो से कट गया, ऊपर बच गया कितना चार, नीचे बच गया दस। ये देखिए दो से कट जाएगा, फिर दो दूना के चार और दो पाँचे दस। ठीक है, अब कितना बच गया ऊपर, ऊपर बच गया आपका, ऊपर कितना बचा आपका दो, नीचे कितना बचा पाँच। तो ये दो बटा पाँच क्या हो गया आपका, यही आंसर हो गया, ये भिन्न में बदल गया आपका। ठीक है, अब देखिए दशमलव में कैसे बदलेंगे, तो देखिए दशमलव में भी वही काम करेंगे, चालीस लिखेंगे मल्टीप्लाई, आप प्रतिशत का मतलब होता है कि कितना होता है आपका एक बटे सौ, यही होता है आपका। अब देखिए एक जीरो से तो एक जीरो कट गया भैया, अब क्या बचा चार बटे के दस, चार बटे दस बचा। तो अब देखिए जब ऐसे रहता है कि चार बटे दस मतलब नीचे क्या रहता है दस या सौ के फॉर्म में रहता है, मतलब जीरो के फॉर्म में रहेगा, तो क्या करते हैं जब एक जीरो रहता है तो एक स्थान पे दशमलव लगता है, मतलब कितना हो जाएगा आपका आंसर जीरो दशमलव चार। ये चीज आपको ध्यान देना है। एक स्थान मतलब एक यहाँ पे जीरो है तो एक स्थान पे दशमलव लगता है, यहाँ पे यदि सौ रहता है, यदि मान लीजिए यहाँ पे चार बटे सौ रहे, सौ रहे तब क्या करेंगे हम लोग, जब सौ रहेगा तो देखिए दो जीरो आप क्या करिए चार के आगे लिख लीजिए, आपका आसान तरीका बता रहे हैं कि चार के आगे चार लिख लिए और ये दोनों जीरो आगे उतार दिए। अब यहाँ पे देखिए कितने हैं जीरो है, एक दो, दो जीरो थे ना, तो ये पीछे से गिनना स्टार्ट करिए तो एक दो, मतलब यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, दशमलव लग जाएगा। मतलब चार बटे सौ को क्या लिखेंगे, जीरो दशमलव जीरो फोर, ठीक है, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, तो यहाँ पे इस हिसाब से हम लोगों का आंसर कितना आया है, ये जीरो दशमलव चार, ये तो हमने आपको बताया था। ठीक है, अब देखिए एक और क्वेश्चन देखते हैं इसमें। देखिए मैंने दूसरा क्वेश्चन लिया है अस्सी प्रतिशत। अब अस्सी प्रतिशत को भिन्न में भी बदलना है और दशमलव में, दशमलव संख्या के रूप में भी बदलना है। तो क्या होगा, सबसे पहले तो ये भिन्न को लिख लीजिए, आपका कितना है आपका अस्सी प्रतिशत, इधर भी लिख लीजिए अस्सी प्रतिशत, इधर भी लिख लीजिए। अब देखिए क्या लिखेंगे कि अस्सी लिखेंगे, प्रतिशत का मतलब आपको हमने बताया कितना होता है आपका एक बटे सौ, यहाँ भी आप लिख लीजिए अस्सी मल्टीप्लाई एक बटा के सौ। ठीक, अब देखिए भिन्न में बदलने के लिए हमने क्या बताया कि संख्या को कटाना है, ये जीरो से जीरो कट जाएगा आपका, बचेगा कितना आपका आठ बटे के दस, यही हो जाएगा ना। जीरो जीरो तो कट गया, बचा ऊपर कितना आठ और नीचे कितना बचा दस। ठीक है, अब ये संख्या देखिए कि दो से कट जा रही है, देखिए दो से कटेगी तो कितना बार में कटेगा, दो चौका आठ और ये दो पंचे दस, ये होगा। ऊपर कितना बच गया आपका चार और नीचे कितना बच गया आपका पाँच। ये देखिए एक भिन्न संख्या हो गई, अब कोई कटने वाली संख्या नहीं है, इसलिए इसका आंसर कितना हो जाएगा चार बटे के पाँच। अब दशमलव में देखिए, दशमलव में भी एक जीरो से एक जीरो आप कटा लीजिए, बचेगा कितना आपका आठ बटे के दस, यही बचेगा आपका। तो हमने क्या बताया, नीचे जब एक जीरो रहता है तो एक स्थान पे दशमलव लगता है, मतलब कि ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट, यही क्या हो जाएगा आपका फाइनली आंसर। तो ये था आपका प्रतिशत को भिन्न में और दशमलव में बदलने के लिए नियम। यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें, यदि आप मेरे Channel पर नए हैं तो प्लीज Channel को Subscribe कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।